हेलो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी को basic siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं आप लोगों को कि बायोलॉजी डोमेन की syllabus आपके CUET 2023 के लिए क्या है, कौन-कौन से टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है और क्या-क्या चीजें आपको जो है बायोलॉजी डोमेन में पढ़ने की जरूरत है। बच्चों ऐसे अगर देखा जाए सिंपली तो CUET 2023 की syllabus में नॉर्मली जो है आपके ट्वेल्थ एनसीईआरटी बेस्ड जो है syllabus दिया जाता है। तो इस वीडियो में हम लोग बारीकी से समझेंगे एक एक कॉन्सेप्ट कि क्या-क्या चीजें आपको पढ़नी है और कहां से पढ़नी है। और दूसरा चीज हम बताएंगे आपको कि जो आपका CUET 2022 का जो एग्जाम हुआ है उसकी क्वेश्चन पैटर्न कुछ किस तरह का रहा है, किस चैप्टर से कैसे क्वेश्चंस पूछे गए थे और कितने क्वेश्चंस पूछे गए थे, ये तमाम चीजें जो है बच्चों आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। जरूर से इसको लास्ट तक देखिएगा। अगर बच्चों देखा जाए BHU और आपके DU और आपके इलाहाबाद यूनिवर्सिटी जैसे कंप्लीट सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में अगर आप दाखिला जाना चाहते हैं साइंस डोमेन से और अगर आप बायोलॉजी डोमेन के एग्जाम्स देना चाहते हैं तो आपको बेसिकली इन चैप्टर्स पे जो है बहुत अच्छी कमांड होनी चाहिए और वो भी आपको पूरी एनसीईआरटी जो आपकी ट्वेल्थ की एनसीईआरटी है वो आपका बेस बुक होना चाहिए जिससे आपको अपनी तैयारी करनी है अपनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए। तो बच्चों 2023 के जो CUET एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए बायोलॉजी डोमेन की syllabus अगर देखा जाए तो पहले यूनिट में आपको जो है रिप्रोडक्शन में आपको reproduction in organism, sexual reproduction in flowering plants, human reproduction, reproductive health पढ़ना होगा। दूसरे यूनिट्स जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन में आपको principles of inheritance and variation पढ़ना होगा, साथ में आपको मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस और लास्ट में आपको इवोल्यूशन पढ़नी होगी। इसके अलावा अगर हम बात करेंगे तीसरे यूनिट में जहां बायोलॉजी एंड ह्यूमन वेलफेयर में आपको जो है ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज पढ़ना होगा, strategies of enhancement in food production पढ़ना होगा, साथ में आपको माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर, जो भी आपके माइक्रोब्स ह्यूमन वेलफेयर के लिए यूज होते हैं उन सभी के बारे में पूरी डिटेल पढ़नी होगी। नेक्स्ट आपका यूनिट जो 4 है उसमें बायोटेक्नोलॉजी एंड इट्स एप्लीकेशन में आपको पूरी genetic engineering, recombinant DNA technology, इस तरह की चीजें और आपका बायोटेक्नोलॉजी के प्रिंसिपल और प्रोसेसेस के बारे में पढ़ना होगा और इसके एप्लीकेशंस के बारे में भी आपको जानना होगा कि किस तरह से इसके एप्लीकेशंस जो है अलग-अलग फील्ड में आज के समय पर यूज हो रहा है। उसके साथ आपका यूनिट 5 जो है जहां इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट में आपको ऑर्गेनिज्म एंड पोल्यूशन पढ़ने होंगे, पॉपुलेशन पढ़ने होंगे, इकोसिस्टम पढ़ना होगा। इसके अलावा और दो यूनिट्स आपको बायोडाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन और एनवायरमेंटल इश्यूज पढ़ने होंगे। तो ये तो थे बच्चों आपके हेडिंग्स। अब इन हेडिंग्स के अंदर आपको किन सब पॉइंट्स को जो है मुख्य रूप से ध्यान देना है वो सारी चीजें आपको ये पेपर एनालिसिस के बाद बताएंगे। 2022 की अगर पेपर एनालिसिस अगर आप देख रहे हो तो यहाँ पे आपके कई सारे मल्टीपल स्लॉट्स में आपके पेपर हुए थे अलग-अलग डेट में। तो देखोगे अगर तो आपका ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट्स से, ह्यूमन रिप्रोडक्शन से, रिप्रोडक्टिव हेल्थ से और आपका principle of inheritance, molecular basis of inheritance से 6 क्वेश्चन, इन सबसे तीन-तीन क्वेश्चन पूछे गए थे। इवोल्यूशन से एक क्वेश्चन पूछा गया था, ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज से जो है आपका एक दो क्वेश्चन पूछे गए थे। इसी तरीके से अगर दूसरे स्लॉट्स में देखेंगे तो आपका एक क्वेश्चन आपका रिप्रोडक्शन से, 5 question sexual reproduction in flowering plants, इस तरीके से आपको ध्यान देना पड़ेगा। रिप्रोडक्टिव हेल्थ, जेनेटिक्स और molecular basis of inheritance, evolution और ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज पढ़ना होगा। इसी तरीके से यहाँ पर देखोगे तो चार क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन, इस तरीके से लगभग आपके ये सब जो इंपॉर्टेंट कुछ टॉपिक्स है जहां से अधिकतर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक है आपका ह्यूमन रिप्रोडक्शन, दूसरा आपका प्रिंसिपल ऑफ जेनेटिक्स जो है आपका inheritance and variation, molecular basis of inheritance और ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज। कुल मिला के ये जो चार चैप्टर्स है यहाँ से आपके अधिक से अधिक क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम से पूछे गए हैं मल्टीपल स्लॉट में। तो पूरी एनालिसिस आपकी जो CUET 2022 की जो आपकी बायोलॉजी डोमेन की पेपर थी, अलग अलग स्लॉट्स में हुए थे एग्जाम, ठीक है। तो मल्टीपल डेट्स के मल्टीपल स्लॉट्स में जो पेपर हुए थे उन सारे पेपर की एनालिसिस करके हम लोगों ने जो है यहाँ पे आपको चैप्टर वाइज बता दिया कि कौन कौन से चैप्टर इंपॉर्टेंट है। मुख्य रूप से जो आपके ये पांच चैप्टर्स जो है आपको यहाँ से पढ़ने होंगे। और उसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करेंगे तो यहाँ पर भी जो आपका strategies for enhancement in food production से आपके हर स्लॉट में आपके अलग अलग क्वेश्चंस पूछे गए हैं। माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट एग्जाम पॉइंट व्यू से, बायोटेक्नोलॉजी एंड इट्स एप्लीकेशन पूरी इंपॉर्टेंट है ना। और उसके बाद अगर देखेंगे तो यहाँ पे आपको ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन से भी जो आपके छः पाँच दो क्वेश्चंस जो मिनिमम आपके पूछे गए हैं। तो ये सब आपके मल्टीपल स्लॉट्स में जो पेपर हुए हैं उसमें आपको कौन कौन से चैप्टर्स कैसे ध्यान देना है, इसके लिए आपको पूरी 16 चैप्टर्स को जो है आपको पूरे एनालिसिस के साथ बता दिया हमने कि अलग अलग मल्टीपल स्लॉट्स में कहां से कितने क्वेश्चंस पूछे गए थे। अब हम लोग बात करते हैं आपको पूरी डिटेल एनालिसिस जो है पेपर की। तो आपको बता दें रिप्रोडक्शन में आपको रिप्रोडक्शन पढ़ना है और characteristics of all living organisms for generation continuation of species, ये चीजें ध्यान देनी है। मोड्स ऑफ रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ना है, sexual, asexual, asexual mode of reproduction क्या क्या होती है, वेजिटेटिव प्रोपगेशन क्या होता है, binary fission, sporulation, budding, gemmule, fragmentation, vegetative propagation in plants जिसमें बडिंग, ग्राफ्टिंग, लेयरिंग, इस तरह के तमाम मेथड्स के बारे में आप लोगों को पढ़ना होगा। यहाँ पे पहला जो यूनिट है रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिजम्स में। अगला बात करें अगर यहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट्स में, तो पूरी जो आपकी एंजियोस्पर्मिक प्लांट की जो फ्लावर की स्ट्रक्चर होती है, anther, stigma, androecium, gynoecium, calyx, corolla, ये पूरी आपको डिटेल स्ट्रक्चर पढ़ना होगा, ठीक है। उसके साथ साथ आपको जो यहाँ पे development of male and female gametophytes कैसे होती है, नर और मादा युग्मत युगोन्मद्भिद जो है कैसे निर्माण होता है उसके बारे में पढ़ना है। उसके बाद आपको जो है पॉलिनेशन के टाइप्स क्या होती है, एजेंसी या एजेंट्स क्या क्या है जिसके माध्यम से पॉलिनेशन होती है, सेल्फ पॉलिनेशन, क्रॉस पॉलिनेशन और अलग अलग आपके क्रॉस पॉलिनेशन के मेथड्स और उनके एग्जाम्पल्स भी कौन से पौधे में किस तरीके से होता है। साथ में आपको आउटब्रीडिंग में पढ़ना होगा, आपको पोलन पिस्टिल इंटरेक्शन के बारे में पढ़ना होगा, फिर डबल फर्टिलाइजेशन, प्री फर्टिलाइजेशन और पोस्ट फर्टिलाइजेशन के जो अलग अलग इवेंट्स हैं उनके बारे में आपको पढ़ना होगा। इतना ही नहीं, आपको एम्ब्रियो और endosperm development, development of seed and formation of fruit के बारे में पढ़ना है। और साथ में आपको कुछ स्पेशल मोड्स जो है जैसे एपोमिक्सिस, पार्थेनोकार्पी, पॉलीएम्ब्रियोनी जैसे चीजों को पढ़ना है। लास्ट में आपको significance of seed and fruit development के बारे में प्रिपेयर करना था। ये आपका जो है सेकेंड यूनिट था जो आपका, इससे आपके काफी ज्यादा क्वेश्चंस पूछे भी जाते हैं, तो one of the important units में से जो है ये आता है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला हम लोग देखेंगे यहाँ पे चैप्टर थ्री ह्यूमन रिप्रोडक्शन में आपको male and female reproductive system पढ़ना है, microscopic anatomy of testis and ovary, testis और ओवरी का जो आपका ट्रांसवर्स सेक्शन होती है, लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन, उन सब के सेक्शन वाइज उनके भीतर की लेयर वगैरह आपको पढ़ना होगा वन बाय वन। और इतना ही नहीं, आपको गैमेटोजेनेसिस, स्पर्मेटोजेनेसिस और ऊजेनेसिस की पूरी प्रोसेस, किस तरीके से स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, कैसे ओवा बनती है, इस तरह की चीज़ें। और आपको मेंस्ट्रुएशन साइकिल के बारे में पूरा पढ़ना होगा, उसके अलग अलग जो स्टेप्स हैं, कितने फेज हैं उसके, वो सारे फेजेस के बारे में आपको पढ़ना होगा। इतना ही नहीं, फर्टिलाइजेशन के बारे में, एम्ब्रियो डेवलपमेंट, ब्लास्टोसिस्ट फॉर्मेशन के बारे में और जो है आपको इम्प्लांटेशन के बारे में भी पढ़ना होगा, किस तरीके से आपके ह्यूमन रिप्रोडक्शन में। उसके साथ साथ आपका प्रेगनेंसी एंड प्लासेंटा फॉर्मेशन की एलिमेंट्री बेसिक आइडियाज बस आपको ध्यान देना है। पार्चुरेशन की बेसिक आइडियाज आपको पता होना चाहिए और लैक्टेशन क्या होता है, इस तरह के जो कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स जो आपके ह्यूमन रिप्रोडक्शन से एसोसिएटेड है, इनके बारे में आपको डिटेल्ड जानना जरूरी है। उसके बाद हम लोगों को चैप्टर फोर में रिप्रोडक्टिव हेल्थ में नीड ऑफ रिप्रोडक्टिव हेल्थ, क्यों रिप्रोडक्टिव हेल्थ जरूरत होती है, कैसे आप सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज से बच सकते हो, अलग अलग सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज क्या है, बर्थ कंट्रोल कैसे हो सकता है, उसके बाद कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइसेस और medical termination of pregnancy MTP के बारे में भी आपको पढ़ना होगा। इतना ही नहीं, आपका एमिनोसिंथेसिस और infertility and assisted reproductive technology जो है, जैसे टेस्ट ट्यूब बेबी वगैरह हो गया, IVF, in vitro fertilization, ZIFT, GIFT, इन सब के बारे में बेसिक आपका जनरल अवेयरनेस के लिए बेसिक्स बस आपको ध्यान देना है इन सब टर्म्स के बारे में। उसके बाद आपको दूसरे यूनिट जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन में आपको प्रिंसिपल ऑफ जेनेटिक्स में आपको बेसिकली मेंडेलियन जेनेटिक्स पढ़ना है, कोडोमिनेंस, डोमिनेंस, इनकम्प्लीट डोमिनेंस। उसके बाद आपको जो है मल्टीपल एलील्स और इनहेरिटेंस ऑफ ब्लड ग्रुप, जो आपका कोडोमिनेंस का एग्जांपल है, human blood group, A B O blood group के बारे में, तो ये सारी चीज़ें पढ़ना होगा। साथ में आपको प्लियोट्रॉपी के बारे में भी आपको बेसिक इंफॉर्मेशन चाहिए। क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस, जहां आपको क्रोमोजोम जीन्स कैसे होती है, डीएनए, आरएनए, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान देना होगा। सेक्स डिटर्मिनेशन कैसे किया जाता है, आपका लिंग निर्धारण कैसे होती है एनिमल्स में, ह्यूमंस में, है ना। उसके बाद आपका हनी बी वगैरह ये सब चीज़ पढ़ना है। उसके बाद mobility and the relation with electric current, linkage and crossing over के बारे में आपको पढ़ना है। उसके साथ साथ आपको सेक्स लिंक्ड इनहेरिटेंस, जिसमें आपको अलग अलग डिजीज, हेमोफीलिया, कलर ब्लाइंडनेस जैसे दो महत्वपूर्ण सेक्स लिंक्ड डिजीज के डिसऑर्डर के बारे में पढ़ना है। और मेंडेलियन डिसऑर्डर जैसे थैलेसेमिया, क्रोमोसोमल डिसऑर्डर जो होता है ह्यूमंस में, म्यूटेशन वगैरह के बारे में, Down syndrome, Turner syndrome, Klinefelter syndrome के कैसे क्रोमोसोम्स में कितने नंबर होते हैं, कैसे अल्टर होती है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को पड़ेगा। उसके बाद हम लोगों को जेनेटिक्स में मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में बेसिकली हमें जेनेटिक्स मटेरियल की कैसे खोज हुई, डीएनए को कैसे जेनेटिक मटेरियल बना, इसकी एक हिस्टोरिकल ब्रीफ रिव्यू और आपका जेनेटिक्स में डीएनए और आरएनए की इंट्रोडक्टरी पार्ट के साथ साथ आपको structure of DNA and RNA भी पढ़ना होगा और डीएनए की पैकेजिंग कैसे होती है, ये सारी जानकारी भी आपको लेनी पड़ेगी। इतना ही नहीं, आपको transcription, genetic code, translation, gene expressions के बारे में, रेगुलेशन, लैक ओपेरन वगैरह काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, genome and human genome project और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग करके इस तरह से आपको ये यूनिट में ध्यान देना पड़ेगा। अगला जो यूनिट है आपका इवोल्यूशन, इसमें आपको कैसे ओरिजिन ऑफ लाइफ, उत्पत्ति कैसे हुई जीवन की, उसकी बायोलॉजिकल इवोल्यूशन कैसे हुआ, इसकी एविडेंसेस की बात करेंगे, जिसमें आपका palaeontological evidence, comparative anatomy, embryogeny और मॉलिक्यूलर एविडेंस के बारे में बातें करेंगे। फिर डार्विन साहब का क्या कंट्रीब्यूशन रहा इवोल्यूशन में, कैसे उन्होंने सिद्धांत दिए, लैमार्क के थ्योरी के बारे में पढ़ना होता है। फिर उसके बाद आपका इवोल्यूशन में जो है आपको यहाँ पे वेरिएशन क्या होता है, म्यूटेशन क्या होता है, रिकम्बिनेंट रिकम्बिनेशन क्या होता है, फिर नेचुरल सिलेक्शन और उस सब के एग्जाम्पल्स भी पढ़ने होंगे कि टाइप्स ऑफ नेचुरल सिलेक्शन क्या है, उसकी एग्जाम्पल्स क्या होंगे, जीन फ्लो किस तरीके से होती है, हार्डे विडनबर्ग प्रिंसिपल, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, है ना, जो आपको पढ़ना होगा, एडेप्टिव रेडिएशन और ह्यूमन इवोल्यूशन के बारे में पढ़ना होगा। तो ये सारी चीज़ आपकी बेसिक्स थी। उसके बाद अगर हम बात करें बायोलॉजी एंड ह्यूमन वेलफेयर में, तो यहाँ पे ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से भी आपके क्वेश्चंस जो है बहुत ज़्यादा पूछे गए थे। Pathogens, parasites causing human disease, जैसे malaria, filariasis, ascariasis, typhoid, pneumonia, common cold, amoebiasis, ringworm जैसे डिजीज का पूरी बेसिक आपका इम्यूनोलॉजी, वैक्सीन क्या लगता है, कैंसर, एचआईवी के बारे में पढ़ना, एड्स के बारे में, adolescence and drug and alcohol abuse के बारे में। तो इस तरीके से आपको पूर्ण डिजीज और उसके प्रिवेंशन, पॉजिटिव एजेंट, कैसे उसको आप रोकथाम कर सकते हैं, किस तरीके से उसको प्रिवेंट किया जा सकता है, इस तरह के तमाम चीज़ें हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। फिर अगला जो थर्ड यूनिट है human biology and human welfare, उसमें आपको plant breeding, tissue culture, single cell protein, biofortification और apical apiculture and animal husbandry, यानी कि पूरी पूरी आपकी एग्रीकल्चर से रिलेटेड आपका बायोलॉजी में क्या इन्फ्लुएंस है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे पढ़ना पड़ेगा। अगला हम लोग को देखना होगा बायोलॉजी एंड ह्यूमन वेलफेयर में माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर में आपकी हाउस होल्ड प्रोसेसिंग कैसे होती है, आपकी फूड प्रोसेसिंग वगैरह, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, सीवेज ट्रीटमेंट के बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे देखना होगा। Generation and as and as bio control agent और बायो फर्टिलाइजर कौन कौन से यूज होते हैं एग्रीकल्चर के फील्ड में, कौन कौन से बायो कंट्रोल एजेंट डिजीज को कंट्रोल करता है, इस तरह के तमाम चीज़ें यहाँ पे देखना पड़ेगा। उसके बाद हम लोगों को जो है बायोटेक्नोलॉजी एंड इट्स प्रिंसिपल में आपको यहाँ पे देखना होगा जेनेटिक इंजीनियरिंग, जिसमें आपको बेसिकली रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी और उसकी पूरी प्रिंसिपल के बारे में पढ़ना होगा। इतना ही नहीं, आपके चैप्टर टू जो है बायोटेक्नोलॉजी एंड इट्स एप्लीकेशन, उसमें आपको देखना होगा human insulin, vaccine production, gene therapy क्या होता है, जेनेटिकली मॉडिफाइड जो ऑर्गेनिजम्स है उसमें बीटी कॉटन, बीटी कपास वगैरह कैसे बना था, ये सारी चीज़ें, बीटी क्रॉप्स वगैरह के बारे में, ट्रांसजेनिक एनिमल्स और बायोसेफ्टी इश्यूज जिसमें बायोपायरेसी और पेटेंट के बारे में कैसे जो है लोग पेटेंट कराते हैं अपनी टेक्नोलॉजी को, कैसे पायरेटेड हो जाती है कोई भी कॉन्सेप्ट या कोई फार्मूलाज या कोई टेक्नोलॉजी, तो इस तरह के तमाम चीज़ें हम लोग यहाँ पे बातें करेंगे। इसके बाद आपका जो फिफ्थ यूनिट होगा इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट, यहाँ पे बेसिकली ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन में हैबिटेट एंड नीच के बारे में, इकोलॉजिकल नीच क्या होता है, ये सब कॉन्सेप्ट्स पढ़ेंगे। पॉपुलेशन, उसकी डाइवर्सिटी कैसे मेंटेन होती है, उसमें आपको अलग अलग birth control rate, death control rate, इस तरह के कुछ पैरामीटर्स होते हैं, उसको भी ध्यान देना होगा। और साथ ही म्यूचुअलिज्म, कंपटीशन, प्रेडेशन और पैरासाइटिज्म जैसे जो आपके इंटरेक्शन होता है, ये सब जो इकोलॉजिकल इंटरेक्शन, ये सब आपके अलग अलग इकोलॉजिकल इंटरेक्शंस हैं, तो इस तरह के आपके इकोलॉजिकल इंटरेक्शन के बारे में भी आपको जो है मुख्य रूप से ध्यान देना पड़ेगा। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देना है। साथ में आपको पॉपुलेशन एट्रीब्यूट्स में ग्रोथ, Birth rate, death rate, age distribution, इस तरह के तमाम चीज़ों के बारे में समझना होगा। अगला जो नेक्स्ट यूनिट है आपका इकोसिस्टम, यहाँ पे आपके इकोसिस्टम के पैटर्न क्या होते हैं, कौन कौन से बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट्स हैं, किस तरीके से वो कंपोनेंट्स आपस में इको रिलेटेड होते हैं, कोरिलेटेड होते हैं। फिर इकोलॉजिकल पैरामीटर, पिरामिड्स वगैरह, इकोलॉजिकल सर्विस में carbon fixation, pollination, oxygen release के बारे में, फिर न्यूट्रिएंट साइकिल में आपका कार्बन हाइड फास्फोरस के बारे में, फिर पिरामिड्स ऑफ एनर्जी, बायोमास और नंबर, और ये इन्वर्टेड होती है, कौन सी इरेक्ट होती है, कौन सी इकोसिस्टम के लिए इरेक्ट होती है, किसके लिए इन्वर्टेड होती है, इस तरह के तमाम चीज़ें जो है आपको यहाँ पे ध्यान देना होगा। और साथ में एनर्जी फ्लो में फूड चेन और आपका जो है फूड वेब के बारे में भी पढ़ना होगा। इसके अलावा आपको जो है यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन की अगर बात करें तो कंसेप्ट ऑफ बायोडाइवर्सिटी कैसे कंजर्व करोगे, इंपॉर्टेंस क्या है, कैसे लॉस हो रही है, बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन के तरीके। फिर हम लोगों को कुछ टर्म्स जो hot spot, endangered species, extinction species, red data book, biosphere reserve, national park, sanctuary, इस तरह के जो आपके अलग अलग चीज़ें जो है जहाँ पे हम बायोडाइवर्सिटी की प्रिजर्व करते हैं, इन सब पॉइंट्स को हम लोगों को जो है देखना होगा। लास्ट यूनिट जो आपका एनवायरमेंटल इश्यूज है, वहाँ पे आपकी पोल्यूशन और इट्स कंट्रोल, वाटर पोल्यूशन और उसके कंट्रोल की विधि, एग्रोकेमिकल्स जो हम लोग यूज करते हैं एग्रीकल्चर की फील्ड में, उन सभी के हजार्डस इफेक्ट के बारे में पढ़ना होगा। साथ में सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कैसे करते हैं, रेडियो एक्टिव वेस्ट मैनेजमेंट कैसे होती है, global warming, climate change, green house effect, ozone depletion, deforestation, ये सारी चीज़ें पढ़ना होगा। और कोई भी अगर सक्सेस स्टोरीज वगैरह जो है इन्वायरमेंटल इश्यूज से रिलेटेड, तो ये सारी चीज़ों पे ध्यान देना पड़ेगा बच्चों। तो ये पूरी जानकारी जो है आपका था। यहाँ पे मुख्य रूप से आपके बायोलॉजी की पूरी syllabus हमने बताया। जो भी बच्चे 2023 में बायोलॉजी डोमेन से और आपके पूरी साइंस डोमेन से अपना मनचाहा यूनिवर्सिटी क्रैक करना चाहते हैं, तो ये हमारे कुछ बच्चों के रिजल्ट्स हैं जो 2022 में हमारे बच्चे जो है 1000 से प्लस बच्चे जो है सेलेक्ट हुए थे आपके अलग अलग यूनिवर्सिटी में, जिनके 99 परसेंटाइल से ऊपर था। तीनों डोमेन में 200 प्लस बच्चों ने जो 100 परसेंटाइल लेकर आए हैं। और कुछ बच्चे ऐसे थे 400 प्लस स्टूडेंट्स ने लैंग्वेज में, हिंदी या इंग्लिश लैंग्वेज में जो है उनके 100 परसेंटाइल आए हैं। इतना ही नहीं बच्चों, आपके 500 प्लस स्टूडेंट्स जो थे जिन्होंने 100 परसेंटाइल लेकर आने सफल रहे हैं आपके अलग अलग डोमेन सब्जेक्ट्स में। तो ये सब तभी हो पाया जब हमारे मेंटर्स स्ट्रक्चर्ड वे में जो है आपको पूरी syllabus को जो है प्रोवाइड करे हैं। तो इस बार भी अगर जो बच्चा चाहता है कि CUET 2023 को क्रैक करके अपने ड्रीम यूनिवर्सिटीज़ में जाना चाहते हैं, तो उन सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर ये है कि हम लोगों के यहाँ पे बैच जो हम लोग योद्धा बैच basic siksha के यूट्यूब चैनल पे जो है आपको बता दिया गया है। और साथ में आपको बता दें कि योद्धा बैच 2023 के एस्पिरेंट्स के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें आपकी पूरी की पूरी क्लासेस जो आपकी लाइव रहेगी, बाईलिंगुअल रहेगा, दोनों ही भाषा में पढ़ाई जाएगी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये हमारी एक फास्ट ट्रैक कोर्स है जहां पे आपको पूरी इंटायर syllabus को जो है बच्चों 50 लेक्चर्स के अंदर हम लोग कंप्लीट कराएंगे आपको पूरी syllabus, बायोलॉजी की पूरी syllabus आपको जो है 50 लेक्चर में, आपके फिजिक्स के पूरी syllabus 50 लेक्चर में, इस तरीके से आपके जनरल टेस्ट लैंग्वेज सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेगा। और ये हमारी कंबाइंड बैच योद्धा बैच उसके लिए है जो तैयार होना चाहता है CUET के जंग में और जो फतेह करना चाहता है अपने मन चाहे यूनिवर्सिटी के एंट्रेंस एग्जामिनेशन को, तो उन सभी के लिए जो योद्धा बैच काफ़ी हेल्पफुल होगा। इस बैच में आपको टेस्ट और डीपीपी सीट्स भी मिलेंगे जो कि स्ट्रिक्टली बेस्ड होगा आपके एनटीए की एग्जाम की जो पैटर्न है उसी पे बेस्ड। और इस एग्जाम में आपको बैच में इनरोल होने के लिए बस करना कुछ नहीं है, नीचे लिंक दिया हुआ है, आप वहां से basic siksha की ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और उसके बाद ऐप में जाके जो है आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। और अगर आपने जो है CUET कोड यूज़ किया तो आपको जो है 500 का एडिशनल डिस्काउंट्स भी मिल जाएगा। तो ये छोटी सी जानकारी थी। अब बच्चे पूछते हैं कि ये हमारा जो बैच है सर किस कोर्स के लिए है CUET में भी, तो CUET में जो भी बच्चा B A, B S C, B com, B L L B, B pharma, B B A, B tech, B vocational, B C A, computer application जैसे कोर्सेज के लिए जो भी बच्चा अपनी ड्रीम यूनिवर्सिटीज़ में क्रैक करना चाहता है, उसको पहुंचना चाहता है, तो उन सभी के लिए ये योद्धा बैच काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो जितने भी CUET एस्पिरेंट्स हैं उन सभी तक जो है ये इन्फॉर्मेशन की योद्धा बैच आ चुका है आपके लिए। और कल से जो आपका 1 मार्च से जो है आपकी लाइव क्लासेस शुरू हो रही है, तो इस चीज़ को मत भूलिएगा और बैच में अभी तुरंत इनरोल होएं और CUET 2023 में अपने मन चाहे यूनिवर्सिटी में Admission पाने का सपना को साकार करें। धन्यवाद।